नमस्कार फ्रेंड्स, आज मैं लेकर आई हूँ एक बहुत ही अच्छी मिठाई की रेसिपी जो कि बहुत यमी बनने वाली है और हम इसको सिंपल ब्रेड से बनाएँगे। तो आइए शुरुआत करते हैं रेसिपी बनाने की। तो इसके लिए मैंने एक पैन लिया है, ये मोटे तले का पैन लेंगे और इसमें फुल क्रीम मिल्क एक लीटर डाला है मैंने। तो ध्यान रहे यहाँ पे जो आप पैन लेंगे ना, उस, उसका तला पतला नहीं होना चाहिए, हेवी पेन होना चाहिए, क्योंकि हम दूध को करीबन 30 से 40 मिनट तक इसमें स्लो टू मीडियम फ्लेम पे चलाएँगे। तो अगर पतली तले की होगी तो दूध के जलने का चांस होगा और हमेशा समय समय पर हम इसको चलाते रहेंगे, छोड़ेंगे नहीं दूध को, अदरवाइज जल जाएगी। दूसरे साइड हम क्या करेंगे, हम यहाँ पे चाशनी बनाएँगे। उसके लिए एक कप मैंने चीनी लिया है और सेम अमाउंट मतलब एक कप हम पानी डालेंगे इसके अंदर। इसको हाई फ्लेम पर अच्छा बॉयल आने देंगे। यहाँ पे आपको मैं एक चीज़ बता दूँ कि यहाँ पे हमें एक तार या दो तार की चाशनी नहीं बनानी, इसे मैंने कुछ केसर के स्ट्रैंड्स डाले हैं, तो बस चिपचिपी होनी चाहिए चाशनी, कोई तार नहीं बनानी हमें। इसी समय इसके अंदर मैं क्या करूँगी, हरी इलायची का पाउडर डाल दूँगी, इससे अच्छा खुशबू भी आएगा और अच्छा स्वाद भी आएगा। अगर आप फूड कलर प्रेफर नहीं करते तो छोड़ सकते हैं। मैं यहाँ पे थोड़ा सा फूड कलर डाल रही हूँ ऑरेंज कलर का, इससे मिठाई बहुत खूबसूरत लगेगी देखने में। इसको हम अच्छा बॉयल आने देंगे। कम से कम आप ये मान लीजिए कि 10 मिनट तक आपको इस चाशनी को पकाना है, जब तक कि दोनों उंगलियों में चाशनी लें और चिपचिपी ना हो जाए। साइड में मैं दूध में क्या कर रही हूँ, हाफ कप मिल्क पाउडर डाल रही हूँ। इससे ना इसका टेक्सचर बहुत क्रीमी सा हो जाएगा और बहुत जल्दी रबड़ी तैयार हो जाएगी। एक्चुअली हम रबड़ी तैयार कर रहे हैं। अगर आपके पास टाइम नहीं है रबड़ी तैयार करने का तो मैं इसका सोल्यूशन बताने वाली हूँ कि क्या आप कर सकते हो। आप देख सकते हैं हमारी चाशनी भी साइड में बन रही है और हमारी रबड़ी भी तैयार हो रही है साथ में। ये दोनों उंगलियों से हम टच करके देख लेंगे। अगर हमारी चाशनी चिपचिपी हो गई है तो बस हम गैस को क्लोज कर देंगे। तो आप देख सकते हैं साइड वाले गैस पे अब चाशनी नहीं है। तो दूध को उबलते उबलते करीबन 40 से 45 मिनट हो गया है और हमारी रबड़ी ऑलमोस्ट तैयार है। गैस को क्लोज कर देंगे, इसको ठंडा होने के लिए रख देंगे। साथ ही मैंने थोड़े से ड्राई फ्रूट कट कर लिए हैं क्योंकि इस मिठाई में ड्राई फ्रूट का यूज़ होना है और बहुत ज़रूरी है, हम उसको स्किप नहीं कर सकते हैं। तो मैंने थोड़ा सा जो है वो बादाम, थोड़ा सा पिस्ता, थोड़ा सा काजू को चॉप कर लिया है। ब्रेड लिया है, वाइट ब्रेड लेंगे हम, इसके चारों कॉर्नर्स को कट कर दिया है। बेलन से मैंने इसको पतला बेल लिया है। फ्रेंड्स, अगर आपको ये रेसिपी पसंद आती हो तो प्लीज़ चैनल को लाइक, सब्सक्राइब, कमेंट ज़रूर करें, खूब सारा शेयर करें। आप जितना शेयर करते हैं उतना मुझे मोटिवेशन मिलता है और मैं नई नई रेसिपी डालती हूँ। बताएँ कहाँ कहाँ से आप देख रहे हैं। अब वो जो हमारी रबड़ी तैयार हुई थी ना, वो ठंडी हो गई है। ब्रेड के ऊपर उसको फैला देंगे, उसके ऊपर ड्राई फ्रूट्स डालेंगे, बस और क्या, झटपट सी मिठाई तैयार है। बहुत ही टेस्टी, बहुत ही यम्मी। इस तरीके से इसको फोल्ड कर लेंगे हम और सजा देंगे। इसके ऊपर जो चाशनी तैयार की थी उसको भी ठंडा कर लिया है मैंने। इस चाशनी को इसके ऊपर डाल देंगे। तो मैं तो इसके ऊपर चाशनी इस तरीके से डाल देती हूँ अलट पलट कर। आप चाहो तो इसको डिप करके भी निकाल सकते हो। मैं आपको दिखाती हूँ। एक इस ब्रेड के टुकड़े को लेंगे और इस मिठाई को लेंगे और पूरी चाशनी के अंदर आप डुबा सकते हो। इस तरीके से डुबाने के बाद आप इसको खा सकते हो। बहुत ही टेस्टी लगती है। फ्रिज में रख दीजिएगा, कोई यकीन ही नहीं करेगा कि आपने ब्रेड से बनाया है। अगर आप इसको पूरा कवर कर देते हो चाशनी के साथ तो बिल्कुल पता नहीं चलेगा। और थोड़ा सा इसके ऊपर आप चाहें तो और रबड़ी भी स्प्रेड कर सकते हैं। Thank you for watching. अरे एक चीज़ तो मैं बताना भूल ही गई, अगर आपके पास टाइम नहीं है रबड़ी बनाने का तो आप क्या करो ना, मिल्क मेड का आप यूज़ कर सकते हो। मिल्क मेड में थोड़ा सा मिल्क पाउडर मिक्स करके और उसको फिलिंग कर दें तो समय बच जाएगा।